संगच्चद्धवं शंबदधवं संभो मनांसिजानतां तीवाभागं यतापूरुवे शंजनाना उपाश्वते देवेंद्र मौलि मन्दार मकरंदकनारुणा विन्नमरंतुष्री राधाकृष्णपादाव जरेनवः श्रमत भागवद गीता को यो दैनिस स्वासंग मां हार्दिक स्वागत गर्दचु रव श्रमत भागवद को कीता श्रमत भागवद गीता भगवान श्रक्रिष्ण को अध्यात्मिक्त आश्रवाद। मिशन प्रज्ञा अर्थात जीवन को सबय भान्दा ठुलो मिशन भावतिक, मानसिक, सहित, आध्यापिक मूद उत्ष अर्थात, मोक्ष भागवद सानित्य प्राप्त गर्णुँआ। श्रमत भागवद गीता ले कोईलेई बनी भावतिक जगत लाई उपयोग नगरा, भावतिक जगत निरर्थक्छा, भावतिक जगत अनावस्यक्छा, भानेरक बांदाईना। सर्मत भागवद गीता को भागवान श्रकिष्ण को उपदेश को सार्त अत्व की होगेने, बड़ो जिमेवारी पुर्वक, बड़ो बिवेक पुर्वक, भावतिक जगत लाई भावतिक जगत लाई भावतिक नुपर्षा, शासाते मानशिक रूपमा ते भावतिक जगत ले खुचिबिनी होनुपर्षा, बाटा खुचिबिनी होनुपर्षा र अन्त था, भावतिक जगत संग जोडिदा जोडिदैपनी मोक्ष, भगवत सानिध्य, जन्म, मृत्य, चरामरण कुई चक्रवाट, प्राणी, मुक्त हुनुपर्षा, बन्ने भगवान शुरुक्रिष्णे को उपदेश को सात्वत्व, गर्म, गर्निक पर्षा, हामी जुन्सुकई परिस्थिति मा रहे पनी, जागरीत अवस्तमा में बहे पनी, सुतिक अवस्तमा बहे पनी, जाईक अवस्तमा में बहे पनी, मनुष्यलाई कर्म नगर्न चूड़ चाए, कर्म गर्न इपर्षा, कसरी कर्म गर्दा खेरीमा बेक्तिले भवति कुन्यती का सात्य, मानशिक कुन्यती का सात्य अंत था, आध्यात्मी कुन्यती गर्यरा मोक्षय प्राप्त गर्चा बनने कुरा को सुनिश चाए, भगवत गीत आले गर्यको चाए, तेसरा अध्याई कर्म योग, जुने ब्यक्तिले, शास्त्रिये निये मनुष्यार, कर्म गर्चा, त्यू कर्म हा, मूलत हा, यग्ये ठाहरिंचा, जव वेक्तिले, कर्मला यग्ये का रूप मा लिये रा, शंपादन गर्चा, मोक्षया भगवत बक्ती ज्यान सुनिश चितोंचा, रा, यू सुनिश चेता नहीं, कर्म को उच्छा हो, ज्यान को उच्छा हो, रा, भक्ति को उच्छा हो, भक्ति पनी कर्म हो, ज्यान प्राप्ति पनी कर्म हो, भक्ति मा, आमी समर्पन पुर्वक कर्म कर्चा हो, बने देखी, ज्यान मा, विवेक्पुर्ण तरिकाले, समाली दै कर्म कर्चा, कर्मा आपईमा कर्मा भयाले, गद्धिन को प्रशंगा मा भगवान प्रजापते ब्रह्मा ले मनिश्य को सुरिष्टी गरनु गयो रभाभुगो सोईच्छाले कर्म गर। कर्म तेमरो बाद देताओ। तर येदी तीमिले सास्त्रियो मर्यादालाई पालान गर्दै विवेक पून तरीकाले सदाजार पून तरीकाले कर्म गर्यो बाने मोख्य प्राप्ते सुनिश्चित चाए गरनु न गरन तीमरो इच्छा। बन्यकुरा शुनिश्चित गरनु गर्यो राद देवान भावयता नेन ये देवावायंतु बहा परश्परम भावयंत स्रेय परम अवाप्षयत तीमिहर। कर्म रुकी एग्य द्वारा देवता हरु लाई उन्नत तुल्याव। रा देवता हरु लेपनी तीमिहरु लाई शमुन्नती गरुण एसपरकार दुभईले एक अरकार को उन्नती तुल्याव। दे परमकल्याण गरने चुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ आपने श्वार्त प्रमकुंच जव अव्यक्ति को श्वार्त प्रमकुंच प्रमकुंच अव्यक्ति स्वार्त प्रमकुंच भावनकों श्वावर्त प्रमकुंच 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 सिर्मद वाकवत गीत्वेंप्र म्योंक थीच क्यांट शास्त्रिये निये मनुशार कर्मगर नू तेले परस्पर सरीदेता को शंबन्द विकास नू बनेगो शह अस्तित अथात संसारिक भोग अरूपानी विवेक पुर्ण तरीकाले भोगने मानसिक रूपमा खुशीरोने अन्त तह मुक्ष प्राप्ति गरेर जन्म मृत्ति को बंदन बाट शुटने एक अरकालाई उन्नत गरने पो जीवन ता अपनो अपनो मत्रे उन्नत गरने जीवन होई ना ओ त्यो जीवन हो तरतेस्त जीवन लाई आशुरी जीवन हो त्यो तामसिक जीवन हो त्यो जसले परश्पर सहय गरन शक्देन परश्पर उन्नती गरन शक्देन त्यो चाहे भौतिक उन्नती उस त्यो मानसिक उत्पत्ती उस उन्नती उस चाहे अध्यत्मिक उन्नती उस परस्पर, रिदे संग रिदे जोडे रहा, मन शंग मन जोडे रहा, आत्म संग आत्मा जोडे रहा उन्हती गर्न शक्देईना, अर्का को उन्हती बट जल चुछ अबता बने को लागी परस्पर सहयोगी चेतन आउनपर सम्हों परश्पर्श्वयक्कु भावना प्राकृतिक कुन परश्व इस्ठान भोगान हिवो देवा इस्ठान भोगान हिवो देवा दाश्यंत्य यग्यभाविता तेर्दत्ता न प्रदाएभ्यो योभूं तेस्थे नएवसा देवतातियो जले चेही परश्पर बाने रखाना जाने आशा और ले दीन सक्षा फुली बिन शाहेता प्राप्तगर्श्व रजस्ले परश्पर सहयोग किने माने युँ प्राकृतिक जुन जीवन जा मनुष्य जीवन जा परश्पर सहयोग मा आदारी चा मेरा आमबावले मजन में पची मला सहयोग ना गारे को बाए मा यू स्थान मा आउनी थी ना मान्चे बननी थी ना मजने परश्पर सहयोग को परि नाम यू कुर आता आदुनिक मनन विज्ञान लबेनि श्थान स्थान्टर गार्श्ण we are from society we are from family family we are from nation you so how you clean it with बगवान सिर्किष्न बन्नुंच तेरों स्लोक मा यज्या यज्या सिना शंतो यज्या सिष्ठा सिनस्ञंतो मुच्यंते सर्वकिल्लिषई भुण्यंते ते त्वगं पागा है पचंते तुष्थ अंत्यात्म कारणा बहुत मुहत्त पुने कुरायों स्त्रिष्ठ जनरू यज्या द्वारा प्राप्त फल्क उपयुगर्शन अन्न सब्द को अर्थ मुलता या परिनाम हो यदि आमले असल प्रेक कर्म गर्शं तेसको असल परिनाम निखलां चाहां तरह त्यों असल परिनाम आम निखला होच्या परिनाम प्राप्त होंच सवय शंग हो मीलेर उपयोग वह नांने जोती सोल नहीं मुला ताह पता ची नहीं मजा अंग्पध को अर्थ मुलत कर फ स्लत union पता नहीं से कुद्व अगा कुद्व SE ते जिसन links आपने पात maar खो व्यो गरी रहा हुआ है तो आपनी आशरे वृत्ती होने ंआ जा पाल डू अच्छ्छ्य शास्त्रेय नियम अनुश्व शास्त्रेय अनुझ्य अनुश्व कर्म नगर्णू स्वब विवेक लाए अगाड़ी सारे रहा मन मुखी कर्म गर्णू बनेगो त्यों पापकर्म हो लागला तपाएं लाएं लागला मलाएं महले बहुत रिष्ट काम गरे रहेको तरह जबते लाएं शास्त्र ले शमाज ले संस्कृती ले देखे रहा कईले आपनों सभी वेकले पर निराकरण गरेको सब अने देखे त्वागा पाप नहीं होंच त्यों पाप कर्म द्वारा उस्चित जुन परिणाम ओ त्यों परिणाम मूल अफुलाइपी निकश्ट करूंच और पर श्रिव मानब समाज लाइपी निकश्ट अभुने श्कुचिरों रश्रमाज लाइपी निकश्ट की बनाओं रणतता मोक्षय प्राप्ति गोबाटों मा अगाडी परों अन्नाद्भवंति भूतानी परजन्यादान संभवा परजन्यादन संभवा अन्नाद्भवति परजन्यादन संभवा यज्याद्भवति परजन्यो यज्यकर्म समुद्भवा दोस्रो स्लोक मा पगवान बननोंचा शंपूर्ण अन्य अर्थाथ हम्रो कर्म को कारनले इनी सवय भूत हरू उत्पण्ना हुंचान हामी कसे को कर्म का परिणामन मैं ले त्यो पस्ट बननों मेरो जो पांस पूट चार पांस इंचे को जुन सरीर छा त्यो कार्म को प्पाला र अन्य मने को यग्य को परिणाम अन्य मने को यग्यां को परिणाम र त्यो परिणाम बाट शंपूर्ण द्रिष्टी बाट श्रिष्टी को सरीर ना हुंचा र परजन्यादन शंबाब जब बर्षा हुंचा बर्षा द्वारा अन्न द्वारा यग्या हुँँच ये इंटर रिलेटेट असल कर्म गरों असल परिणाम प्राप्त हुँच असल परिणाम नहीं असल कर्म गरों खराप परिणाम निकलांच खराप परिणाम ने पुनस खराप धिशाने निर्दासित त्यसकारण ले हारीक बेखतिले कर्म गरों बड़ो ध्यान पुर्याँ पर्शा अदादतले भलेजीताई दियस तर जूट जूटही उन्च डेमोक्रिशीले कुने पिनी साइन्टिफिक एबेंट लाइचें डेमोक्रेशी को आधारमा बहुमत को आधारमा सत्य असत्य बनाना शाकें दैना भलेजी डेमोक्रेशी ले त्यो गरोश तर त्यो असत्य नहीं रांचा प्रजात अंत्र को शत्य को निर्णे बहुमत लेगार निया शत्य की नहीं आपहि में सुन्ज सतो छोही स्कारटको सुन्ज सतो प्यूर छा त्या वह द्याक आक। नहीं चीजी मिलना शक्ते न ihan ! ताई भारा कर्म र यज्यको बीच मा परश्पर्शंबंद सा यज्य만ेको शात्रिय विदी अनुसार गर यज्य कर्म अनुसार वरुण़िये ते व कर्म ले असल परिनाम ले यू बिश्व सुक्न में ले जाए यू बिश्वत दुकियों चा लुआ है। श्री हरी द्वारा हरी कई एवटा प्रारुप भगवान लेनी कर्म को स्रजन्ना गरनु बागो र ब्रह्म बाट ब्रह्म जुनो त्यो ब्रह्म शब्द हो त्यो अक्षर च त्यो कईली नष्ट नाउने च कर्म र ब्रह्म मा अंतर भुत संबंध भय को कारण ले त्यो ब्रह्म बने के सबय ठाउं में व्याप्त हो त्यो ठाउं से न जा ब्रह्म से न त्यो कारण ले नित्य अग्या द्वारा जे त्यो ब्रह्म लाई अर्थात सास्त्रिय विधी विधान द्वारा गरिये का कर्म गर तियो ब्रह्म लाई तियो परमात्म लाई तियो इश्वर लाई आपुसंग निरंतर प्राप्त गर्नू आपुसंग ब्रह्म को अनुभुती गर्नू शमस्त प्राणी हरू अन्न बाट उत्पन्न होंचन आप सम hacia आजर्विक सिनक संके स足ब्लिन अबलडों करता की नक्याू समर्क दो चोंगे सकतें पंच में और सोन्हें जुद्नें पनेयरु यह विंड़ते हैै खेट सम चलों करतेफिक सोन्हाँलिक सतन्यों शिर्मत भगवत गीता की न बने भक्ती ज्यान कर्म को त्रिभेणियो जब यहां कर्म को पुर्य गरीएको चा बने ये सद्ध्याय मा यग्य का सास्त्रिय विधी विधान पुर्व कर्म गर्णू पने यग्य हो बने दही दोसरो शास्त्रिय विधान अनुशार्त यग्य कुण्ड हरु खने र नित्य नईमित्तिक यग्य हरु गर्णू बने यग्यनियो त्यो बने शास्त्रिय विधियो ब्रह्म मुपूर्तमा उटने इष्णाना दी गरने शंद्य वंदना दी गरने नईमित्तिक्र निश्काम्र निश्काम्र सकाक यग्य हरु गरने प्राचिन कालमा राज सुए भयो तैस्ता आन्सन के यग्य हरु को अग्नी स्थापना पुर्वक्षत्य नारण का कुजा गरने पने यग्यो अग्नी स्थापना गरेरा आमीले जाव यग्य अग्नीला अव्वान गरेरा हवना दी गर्शम तेला यग्य बने चाँ पुनि विश्व विद्या लेले यग्य विशयक अनुषान दन्न गर्दा केरीमा यग्य धूम और थाथ यग्य जुन धूमा उंच तेसले चेहीं बातावरण लाई शुद्ध गरने रम त्यो बातावरण लेचेहीं मनुष्य लाई सुखी बनाउने बनने कुरा प्रमाण जे जहरोचेह, यग्य का विशासस मन्ध मा अमेरिकामा रहें हका पचास वड़ा विश्व विश्व विद्यालाय यग्य विश्व विश्व विद्यालाय यग्यक प्रश़तर्Уक्मे अनुषन दान जण। तिनी सबय अनसंदान को सार के हो बने देखे वैदिक उच्चारन पुर्भक अगनी स्थापना पुर्भक गरिये रहा हवन गरिये का एग्यार ले प्रकर्तिला इस्चुगत बनावने रहीच बनने गुरा तिक खोज अरली शिद्ध वैगोसा यो नेट में गवारत माइले रहना शक्नाँछा हार्योग